गणतंत्र दिवस दो हज़ार इक्कीस की परेड इस बार जब राजपथ पर होगी तो एक नया इतिहास भी रचा जाएगा। दरअसल भारतीय वायुसेना की महिला fighter pilot flight lieutenant Bhavna Kant गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होने वाली पहली महिला पायलट बनने जा रही हैं। साथ ही पहली बार राजपथ के ऊपर से राफेल फाइटर जेट भी उड़ान भरेगा। बिहार के दरभंगा की भावना कांत फिलहाल राजस्थान के एयरबेस में पोस्टेड है और MiG twenty one Bison fighter plane के लिए कमीशन्ड है। भावना गणतंत्र दिवस परेड में भारतीय वायुसेना की झांकी का हिस्सा होंगी। मेक इन इंडिया थीम पर आधारित इस झांकी में L C A Tejas, light combat helicopter, Akash missile और सुखोई थर्टी एम के आई के मॉडल्स को प्रदर्शित किया जाएगा। भावना कांत ने गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होने की खबर पर कहा, मैं बचपन से ही टीवी पर गणतंत्र दिवस परेड देखती रही हूँ। अब इसमें शामिल होने का मौका मिल रहा है तो ये मेरे लिए गर्व की बात है। मैं तैयारी में जुटी हूँ। मैं राफेल और सुखोई के साथ-साथ अन्य लड़ाकू विमान भी उड़ाना पसंद करूंगी। चलिए आपको बताते हैं कि आखिरकार भावना कांत है कौन। अट्ठाईस साल की भावना साल दो हज़ार सोलह में अवनी चतुर्वेदी और मोहना सिंह के साथ वायुसेना के फ्लाइंग ऑफिसर्स के तौर पर ज्वाइन करने वाली देश की पहली तीन महिलाओं में से एक है। ये महिला फाइटर पायलट का पहला बैच था। भावना युद्ध मिशन में दिन के वक्त फाइटर जेट उड़ाने की योग्यता हासिल करने वाली वायुसेना की पहली महिला फाइटर पायलट है। ये योग्यता उन्होंने मई दो हज़ार उन्नीस में हासिल की। भावना कांत को पिछले साल अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर rashtrapati ramnath kovind ने नारी शक्ति पुरस्कार से भी नवाजा था। दरभंगा की भावना का जन्म बेगूसराय में हुआ था। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा बरौनी के डी ए वी पब्लिक school से पूरी की। भावना शुरू से ही पढ़ने लिखने में तेज तरार रही। उन्हें दसवीं बोर्ड में बानवे परसेंट मार्क्स मिले, जबकि उन्होंने इंटर में पचासी परसेंट नंबर हासिल किए थे। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपके कोई भी सुझाव या प्रश्न हो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए LokmatHindi के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक में देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें।